प्यारे बच्चों, क्लास सिक्स की साइंस में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है बच्चों। और बच्चों, हम पढ़ रहे थे चैप्टर नंबर एट, जंतु की संरचना व कार्य। तो ये चैप्टर बच्चों आज हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया था इसके पहले वीडियो क्लासेस में, और आज हमें स्टार्ट करना है अभ्यास प्रश्नों को हल करना। तो सीधे हम अभ्यास प्रश्नों की ओर बढ़ते हैं। अभ्यास प्रश्न में बच्चों पहला जो प्रश्न है वह है सही विकल्प छांट करके अपनी अभ्यास पुस्तिका में आपको लिखना है, जिसमें का जो है वो है भोजन का पाचन होता है। आहार नाल में ऑप्शन है, सेकंड ऑप्शन है फेफड़े में, थर्ड ऑप्शन है हृदय में और चौथा है वृक्क में। तो बच्चों हम लोगों ने जब पाचन के बारे में पढ़ा था तो हमें पता है कि भोजन का पाचन जो है वो कहाँ पर होता है, आहार नल, नाल में होता है। और इनके अंगों के बारे में भी बच्चों हम पढ़ चुके हैं। तो इस इनके अंगों के बारे में हम लोगों ने पढ़ा था, तो वो कहाँ पे होगा भोजन का पाचन, आहार नाल में। ठीक है, तो इसका ऑप्शन कौन सा सही होगा, पहला वाला विकल्प इसका सही होगा। इस पर आप टिक कर लीजिएगा, अपनी फेयर कॉपी में भी लिख लीजिएगा। ठीक है, अब इसके साथ ही अब दूसरा वाला जो है खा की ओर बढ़ते हैं। तो जो खा है हमारा बच्चों, मानव के मस्तिष्क में कितने भाग होते हैं, तो मानव के मस्तिष्क में तीन भाग होते हैं। इसका सेकंड वाला ऑप्शन जो है वो सही है। गा है इसका श्रवणेंद्रिय है, यानी श्रवण यानी जो है वो कौन सी इंद्रिय है जिसके द्वारा हम श्रवण यानी सुनते हैं। तो इसमें चार ऑप्शन दिए हैं, नाक, आँख, जीभ और कान। तो आपको पता है बच्चों किससे सुना सुनाई देता है हम लोगों को, या हम किससे सुनते हैं बच्चों, तो कान की सहायता से सुनते हैं। तो इसका चौथा वाला ऑप्शन जो है वो हमारा सही होगा। ठीक है, घा जो प्रश्न है हमारा वो लिखा है द्विलिंगीय जंतु है। तो द्विलिंगीय जंतु जो है, अब बच्चों यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं चार, अमीबा, केचुआ, मेढक और कुत्ता। तो हमें पता है, हमने पढ़ा है कि अमीबा क्या है, एक लिंगीय जंतु है, सॉरी अमीबा जो है वो द्विलिंगीय जंतु है, इसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। अगला है बच्चों दूसरा प्रश्न है, खाली स्थान भरना है, रिक्त स्थानों को हमें भरना है। यहाँ पर देखिए आपको दिख रहे होंगे रिक्त स्थान, तो तो यहाँ पर देखिए रिक्त स्थान दिख दिख रहे हैं आपको बच्चों। तो यहाँ पे पहला है इसका, मनुष्य में कुल हड्डियाँ होती हैं। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे, जब हम लोगों ने इसका चैप्टर को पढ़ा था तो आप लोगों को आप लोगों को पता होगा कि मनुष्य की हड्डियों की चर्चा की गई थी। तो उसमें मनुष्य में कितनी हड्डियाँ होती हैं बच्चों, दो सौ छः। तो यहाँ पर कुल हड्डियों की संख्या क्या लिखेंगे आप, दो सौ छः हड्डियाँ होती हैं। ठीक है, और जब मनुष्य छोटा होता है, शिशु की अवस्था में होता है, तो हम लोगों ने पढ़ा था बच्चों, तब उसमें मनुष्य की कितनी हड्डियाँ होती हैं? दो सौ तेरह हड्डियाँ होती हैं। लेकिन जब मनुष्य वयस्क मनुष्य बन जाता है तो दो सौ हड्डियों की संख्या कितनी हो जाती है? दो सौ छः हो जाती है। मनुष्य के हृदय में कुल कक्ष होते हैं, तो मनुष्य के हृदय में जो है वो कुल कितने कक्ष होते हैं? चार। तो चार आप चाहे हिंदी में लिख दीजिए बच्चों, या तो चार आप जो है वो इंग्लिश में भी फोर ऐसे करके फोर भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो मनुष्य के फिर इसके बाद गा है हमारा, वयस्क मनुष्य के, के रीढ़ में कुल होती हैं ना, तो वयस्क जो मनुष्य है उसमें रीढ़ जो है या रीढ़ की हड्डी में जो है वो कुल कितनी हड्डियाँ होती हैं? तो उसमें टोटल जो है वो बच्चों छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स हड्डियाँ होती हैं, टू सिक्स ट्वेंटी सिक्स जो है हड्डियाँ होती हैं। घा है इसका, उपास्थि या अस्थि की अपेक्षा होती है, उपास्थि अस्थि की अपेक्षा होती है। तो जो उपास्थि होती है वो अस्थि की अपेक्षा क्या होती है? कमज़ोर होती है। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे बच्चों? कमज़ोर, ठीक है, कमज़ोर, ठीक। तो ये हमारे फिल इन द ब्लैंक्स जो हैं वो कंप्लीट हो गए। अब हम आते हैं नेक्स्ट प्रश्न की ओर, जो है हमारा निम्नलिखित के सही जोड़े बनाइए। ये प्रश्न नंबर तीन है हमारा, तो इसमें हमको सही जोड़ा बनाना है बच्चों। तो सही जोड़े में जो है स्तंभ का दिया हुआ है और स्तंभ खा दिया हुआ है। तो यहाँ पर स्तंभ का में जो है ऑप्शन दिए हुए हैं का खा गा घा अंगा, और स्तंभ खा में ऑप्शन दिए हैं आ बा सा द या। तो जो सही है उसको मिलाना है या उसको लिखना है। सामने जो है सही वाला आप ऑप्शन लिख सकते हैं। जैसे अब मेढक है, तो जो मेढक है वो उसमें जो उसके पैर होते हैं बच्चों, तो बच्चों जो मेढक है उसके जो पैर होते हैं वो उसमें जाल होता है। तो इसका ऑप्शन का का कौन सा ऑप्शन होगा? बा वाला। देखिए पांच जाल यहाँ पर लिखा हुआ है, तो का का ऑप्शन कौन सा होगा? बा होगा, ठीक है। अब इसके बाद है त्वचा। तो त्वचा जो है वो किसके लिए जो है आ, काम आता है? तो त्वचा जो है आपको पता है बच्चों, ये हमारा जो है आ, वो त्वचा जो है पांच ज्ञानेंद्रियों में आता है। और त्वचा के द्वारा हम क्या करते हैं? स्पर्श करते हैं। तो ये त्वचा का जो है ऑप्शन द स्पर्श सही होगा। कान, तो कान बच्चों ये भी हमारा क्या है, एक ज्ञानेंद्रिय है, इसके माध्यम से हम सुनते हैं। सुनने को जो है श्रवण भी कहा जाता है, इसलिए का ये गा का ऑप्शन कौन सा सही होगा? आ वाला, ठीक है। तो ये कान जो है वो किससे संबंधित है? श्रवण से संबंधित है। तो गा का ऑप्शन आ सही है। गा के सामने आप आ लिख सकते हैं, ठीक है। जब आप लिखिएगा फेयर कॉपी में तो सही जो है विकल्प उसके दूसरी तरफ सामने लिखिएगा। वृक्क, तो वृक्क जो है वो एक अंग है, उत्सर्जन अंग है। तो इसमें जो है वो क्या हो जाएगा बच्चों? वक्र जो है वो मूत्र इससे निकलता है तो ये उत्सर्जन अंग के रूप में आएगा। इसको हम लोगों ने पढ़ा था चैप्टर पढ़ते समय। इसके बाद नेक्स्ट है अंगा वाला, जो बचा हुआ है पंख। तो पंख आपको पता है बच्चों किस लिए काम आते हैं, उड़ने में काम आते हैं। तो पंख का ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा, अंगा वाले का ऑप्शन जो है वो सा वाला सही होगा। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे सही विकल्प हो गए। आप इसको फेयर कॉपी में जब नोट कीजिएगा तो सही विकल्प स्तंभ का में जो है वो काखा गाघा अंगा लिखिएगा, और स्तंभ खा में जो है, जो जैसे का का सही है मेढक का बा वाला, तो का के सामने बा लिखिएगा पाँच जाल। ठीक है, तो इस तरीके से आपके सही विकल्प सब सामने सामने आमने सामने हो जाएंगे। तो इसके बाद जो है बच्चों आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित कथनों में सही कथन के आगे सही तथा गलत के आगे जो है आपको गलत का निशान लगाना है, यानी सही गलत आपको बताना है कि सही है कि गलत है। तो पहला है इसका, मछलियों में प्रचलन पंख द्वारा होता है। यहाँ पर देखिए बच्चों, तो यहाँ पर देखिए मछलियों में प्रचलन जो है वो पंख के द्वारा होता है। तो ये एकदम सही बात है बच्चों, मछलियाँ जो हैं वो पंख के माध्यम से जो है एक जगह से दूसरी जगह पर जाती हैं। अगला है खा है बच्चों, मनुष्य का हृदय बराबर स्पंदन करता है। तो ये भी सही है, अगर हमेशा जो है स्पंदन मतलब होता है धड़कता रहता है ना, हाँ, तो मनुष्य का हृदय हमेशा, जब हम सोते भी हैं बच्चों तो तब भी हमारा हृदय जो है वो स्पंदन करता रहता है। फिर है पुरुष में एक जोड़ी वृषण पाए जाते हैं। तो यहाँ पर जो है ये भी जो है सही है, एक जोड़ी वृषण पाए जाते हैं, ये भी ऑप्शन जो है हमारा सही है। ठीक, फिर घा दिया हुआ है, मनुष्य में भोजन का पाचन मुख से ही प्रारंभ हो जाता है। तो सही बात है भाई, भोजन में मुख, मनुष्य जो है वो मुख में ही भोजन को जो है चबाता है, तो पाचन की क्रिया यहीं से शुरू हो जाती है। तो इसके बच्चों सारे जो है क ख ग घ चारों ऑप्शन जो है सही गलत ऑप्शन बोला जाए नहीं, प्रश्न जो है वो सभी जो है चारों जो है वो क्या है सही है। ठीक है, इसमें से कोई भी गलत नहीं है। तो ये हम लोगों ने बच्चों आज के लिए बस इतना ही। इसका अगला प्रश्न है बच्चों, मनुष्य के श्वसन अंग का नामांकित चित्र बनाना है। तो ये श्वसन अंग का नामांकित चित्र जो है आपको पढ़ाते समय जो है बुक में बना हुआ है, आप वही अपनी कॉपी में बना लीजिएगा। ठीक है, तो आज के लिए बच्चों बस इतना ही, और इसके आगे के प्रश्न जो हैं हम नेक्स्ट वीडियो क्लास में हल करेंगे। ठीक है बच्चों, अगर पढ़ाना पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। और बच्चों ये वीडियो क्लासेस एकदम निःशुल्क है, फ्री में है, तो आप भी इसका लाभ लीजिए, दूसरे बच्चों को भी शेयर कीजिए ताकि वो भी इसका लाभ ले सकें। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो क्लास में।